सिक्षा विभागने सरकार ने बच्चों के भविस्व को ध्यान में रखते हुए अने को महत्पून फैसल किये हैं कक्षा दस्की परिक्षाएं जो मादमिक सिक्षा मंडल लेता है उसके कई पेपर हो चुके थे जो सेस्वचे पेपर है जो सेस्वचे विस्व है उनकी परिक्षा अब नहीं ली जाएगी जिन विस्यों की परिक्षा हो चुकी है उन्हीं विस्यों के अंक के आधार पर मेरिट लिस्ट घोसित की जाएगी और जो बिस्यों वचे हैं उनके सामने के वल पास लिखा जाएगा बारवी की परिक्षा जो मादमिक सिक्षा मंडल लेता है पोर्ट की परिक्षा वो बच्चों के भविस्व को ध्यान में रखते हुए अत्यंत महत्पून होती है बहुत महत्पून होती है उस परिक्षा के परिणाम बच्चों के भविस्व की दिसा तै करते हैं इसलिए जरूरी है कि वो परिक्षा पूरी ली जाए उसलिए बार्वी की परिक्षाओं के जो प्रश्ण पत्र सेस रह गए थे अब उनकी परिक्षा दिनांग 8 जून 2020 से 16 जून 2020 के मत्य आयुजित की जाएगी सीवी एस्सी के परिक्षा की तिथिया भी घोसित हो चुकी है हमारे बार्वी के बच्चों का भविस्स प्रभावित ना हो इसलिए हमने ये परिक्षाओं लेने का फैसला किया है एक और महत्कून फैसला हमने किया है दिनांग 19 मार्च से प्रदेश में लागडाउन रहने के कारण और लागडाउन रहने की अवधी तक सभी नीजी विद्याले विद्यार्चों से केवल ट्यूशन फीस ले सकेंगे केवल ट्यूशन फीस क्योंकि इस अवधी के दौरान इसकून बंद रहे है ट्यूशन फीस जरूरी है ताकि वो विद्याले चल सकें लेकिन इसकी अत्रिक्त किसी भी प्रकार का सुल्क इस अवधी के बीच लागडाउन के अवधी के बीच का बच्चों से नहीं लिया जाएगा चाहिए वो स्पोर्ट्स का सुल्क हो लाइब्रेरी सुल्क हो बसों का हो किसी भी प्रकार का सुल्क जो ट्यूसन फीस के अलावा लगता था वो नहीं लिया जाएगा इसकूल खुले के बाद विद्याले अपना फैसला करेंगे लेकिन इस अबरी में कोई सुल्क बसों लेकिया जाएगा